सो Dr. Doom आ रहा है और इस तरफ Knull भी, तो क्या हो अगर हम इन दोनों को लड़वा दें।
हमारे यहाँ ऐसा ही होता है।
दो पावरफुल विंग्स मिले तो हम उन दोनों को लड़वा देते हैं।
अरे यार हमारे यहाँ ऐसा ही होता है।
ऐसा ही होता है। So Knull versus Doctor Doom, King of Symbiote versus a Sorcerer Supreme with an immense knowledge of technology like Tony Stark and Reed Richards. इन दोनों का फाइट होता है तो कौन जीतेगा? वाइल इन दोनों का फाइट हुआ नहीं है कॉमिक्स में कभी, बट अगर इन फ्यूचर होता है इधर इन कॉमिक्स और लाइव एक्शन, Knull जीत जाएगा। वीडियो खत्म नहीं हुआ है, कैसे जीतेगा, क्यों जीतेगा, जानना पड़ेगा ना। और मेरे पास पूरा डिटेल थ्योरी है। देखो, Knull का अपीयरेंस इतना ज्यादा हुआ नहीं है कॉमिक्स में as compare to Doctor Doom, but जितना भी हुआ है उसमें बस डिस्ट्रक्शन देखने को मिला है हमें। बट एक स्टोरी लाइन है जिसमें Knull मरता है और उसे और कोई नहीं हमारा वेनम यानी एडी ब्रॉक मारता है। सो जिसे एडी ब्रॉक मार सकता है उसे तो Dr. Doom आसानी से मार देगा। ऑब्वियसली नो, क्योंकि बहुत मशक्कत के बाद Knull मरा था। King in Black story line में जब Knull आता है अर्थ एडी के बच्चे को लेने, क्योंकि एडी के बेटे के पास ऐसे पावर्स थे जिससे कि वो Knull के लिए खतरा बन सकता था। तब अर्थ के सारे super heroes and even super villains भी Knull को रोकने की कोशिश में लग चुके थे एंड ऑब्वियसली सब हार गए थे, इंक्लूडिंग सेंट्री एंड थॉर। जब सेंट्री के साथ उसका फाइट होता है तो वो सेंट्री को Void का नाम लेके उसके माइंड को डिस्टर्ब कर देता है, जिसका फायदा उठा के वो सेंट्री को बीच से फाड़ देता है। एंड सेंट्री का माइंड उसके कंट्रोल में नहीं था, इसलिए वो रीजनरेट या फिर अपने मोलिकुलर मैनिपुलेशन पावर को यूज करके फिर से ठीक नहीं हो पाता है। यानी इससे पता चलता है कि Knull को इस पूरे यूनिवर्स में जितने भी डार्क एंटिटीज हैं इंक्लूडिंग Void, सबके बारे में पता है एंड काइंड ऑफ वही वो डार्क एंटिटीज का किंग है। एंड आगे स्टोरी में जब थॉर के साथ उसका फाइट होता है तब थॉर उसको एक ऐसा जबरदस्त पंच मारता है कि Knull का जबड़ा टूट जाता है, बट विद इन ए सेकेंड वो फिर से ठीक हो जाता है एंड ऑल ब्लैक नेक्रोस्वॉर्ड को थोर के बॉडी के आर पार कर देता है। तो इससे पता चलता है कि उस पर आप फिजिकली तो किसी भी टाइप का हार्म कर ही नहीं सकते। देन जीन ग्रे जब उसके माइंड को कंट्रोल करने की कोशिश करती है तब वो भी फेल हो जाती है, Knull उसे भी अपने माइंड से निकाल के फेंक देता है। देन एडी ब्रॉक का बच्चा जो काइंड ऑफ Knull के लिए खतरा बन सकता था वो भी अपना पावर्स यूज करता है Knull के सामने और वहां भी Knull को कुछ नहीं होता। एंड वो कितना बड़ा थ्रेट है आप इससे पता लगा सकते हो कि वो Celestials को भी अपने कंट्रोल में करके उनको भी अपने आर्मी में रख देता है।
ओके।
सो, अब आप ये सोच रहे होंगे कि जब ये सब कुछ नहीं कर पाए तो वेनम ने आखिर कर क्या लिया। एक्चुअली वेनम ने कुछ नहीं किया। एक कॉस्मिक फोर्स है जिसका नाम है Enigma Force, जिसे God of Light भी कहा जाता है, जो क्रिएट हुआ था यूनिवर्स के क्रिएशन से पहले along with darkness and obviously to defeat them. And जब Enigma Force एडी ब्रॉक के अंदर जाता है तो वो कैप्टन यूनिवर्स बनता है और तब जाके वो कैपेबल इनफ होता है Knull को मारने के लिए। And that's the only way you can defeat और किल Knull, क्योंकि Knull गॉड ऑफ डार्कनेस है एंड उसे हराने के लिए उसी का इक्वल एंड ऑपोजिट पावर चाहिए जो कि है God of Light यानी Enigma Force. सो सिंपल है, Dr. Doom को Enigma Force को अपने अंदर डालना है और वो जीत जाएगा।
It's not that simple.
वो भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि Enigma Force खुद चुनता है अपने होस्ट को।
क्यों?
क्योंकि जब King In Black story line में Enigma Force अर्थ को एंटर करने की कोशिश करता है तब वो एंटर नहीं कर पाता है, क्योंकि Knull ने सिम्बियोट से पूरे अर्थ को कवर कर दिया था। बट एट दैट टाइम वो सिल्वर सर्फर के अंदर जाके अर्थ को एंटर करता है एंड अर्थ में एंटर करने के तुरंत बाद वो एडी ब्रॉक के अंदर चला जाता है टू defeat Knull। सो अगर Dr. Doom And Knull का फाइट होता है और Knull का इंटेंशन पूरे यूनिवर्स के लिए थ्रेट हो सकता है, तभी जाके Enigma Force Dr. Doom के अंदर जाएगा। So in this situation Enigma Force कुछ नहीं करेगा।
I missed the part where that's my problem.
सो चाहे Dr. Doom कितना भी बड़ा सॉर्सरर हो, जीनियस हो, intelligent हो, Knull को हरा नहीं सकता।
तू कुछ नहीं कर सकता।
मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, मैं कुछ नहीं कर सकता। मैं बताता हूं मैं क्या कर सकता हूं। मैं ना।
अनटिल एंड अनलेस वो God Emperor Doom है, वहां मैं कुछ कह नहीं सकता।
Who's next? Hmm, what a joke.